नमस्कार दोस्तों, हम प्रिपरेशन कर रहे हैं HPPSC PGT political science के पेपर 2 की। हमारा टॉपिक चला हुआ है लोक प्रशासन। पिछली वीडियो में लोक प्रशासन PART 1 डिस्कस किया था, आज की इस वीडियो में लोक प्रशासन पार्ट नंबर 2 डिस्कस करेंगे। 70 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्रिपरेशन। क्वेश्चन नंबर 1, प्रशासन का अर्थ क्या है? ऑप्शन आपके सामने दिए हैं। प्रशासन का अर्थ क्या है? सरकार चलाना, राजकाज चलाना, उत्कृष्ट रीति से शासन करना या जनता का मालिक। तो प्रशासन का अर्थ है उत्कृष्ट रीति से शासन करना। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक युग में प्रशासन का अर्थ क्या था? वैदिक युग में, तो वैदिक युग, युग में प्रशासन का अर्थ था आदेश या निर्देश देना। B option correct answer. Question number 3, शब्दकोश के अनुसार प्रशासन का अर्थ क्या है? कार्यों का प्रबंध करना, सेवा करना, सरकार चलाना या राजनीति करना। शब्दकोश के अनुसार प्रशासन का अर्थ है कार्यों का प्रबंध करना। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर। लेखकों के निम्नलिखित युग्मों में से किस एक की धारणा है कि हमारे समय में लोक प्रशासन के सिद्धांत का अर्थ राजनीति का सिद्धांत भी होता है? ये किसकी धारणा है? तो ये धारणा है जॉन गॉस और वाइट बाल्डो की। Option number A correct answer होगा इसमें से। आगे क्वेश्चन नंबर 5 में देखिए, मनुष्य तथा भौतिक साधनों का संगठन एवं नियंत्रण ही प्रशासन है। प्रशासन से संबंधित ये जो परिभाषा है ये किसकी है? मनुष्य तथा भौतिक साधनों का संगठन एवं नियंत्रण ही प्रशासन है। तो ये जो कथन है ये है पीफनर का। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, पीफनर। 6 में देखिए, प्रशासन का संबंध सरकार के क्या तथा कैसे से है? क्या का अर्थ विषय वस्तु से है, कैसे प्रबंध की तकनीकी है। प्रशासन से संबंधित यह परिभाषा किसकी है? तो ये वाली परिभाषा जो है मार्शल डिमॉब की। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट में देखिए, introduction to the study of public administration ग्रंथ का रचयिता निम्न में से कौन है? Introduction to the study of public administration ये किसका ग्रंथ है? तो ये वाला ग्रंथ जो है ये है एल डी वाइट का। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 8, प्रशासन लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मनुष्य तथा सामग्री दोनों का संगठन है। यह परिभाषा निम्न में से किसकी है? प्रशासन लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मनुष्य तथा सामग्री दोनों का संगठन है। ये वाली परिभाषा जो है ये है निग्रो की। C option correct answer. Next में देखिए, निम्नलिखित में से किस संगठन के लिए प्रशासन शब्द का प्रयोग उपयुक्त नहीं है? तो परिवार के लिए प्रशासन शब्द का प्रयोग उपयुक्त नहीं है। बी ऑप्शन हमारा यहाँ करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व नहीं है। इनमें से कौन सा प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व नहीं है? तो जन सह, जन सहभागिता प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व नहीं है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बाकी सहयोग की भावना, विशेष उद्देश्य से संगठन, ये प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व है। नेक्स्ट में देखिए, प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ग्रंथ का रचयिता इनमें से कौन है? प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ग्रंथ किसका है? ये ग्रंथ है डब्ल्यू एफ विलोबी का। C option W F Willoughby correct answer.
आगे देखिए, पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन ग्रंथ का रचयिता इनमें से कौन है? पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन ये ग्रंथ किसका है? ये वाला ग्रंथ जो है ये है फ्रैंक जे गुडनाउ का। Frank J Goodnow, D option correct answer. Politics and administration. Ideas and issues in public administration पुस्तक का संपादन करने वाले लेखक कौन है? Ideas and issues in public administration ये वाली पुस्तक किसकी है? ये पुस्तक है वाइट वाल्डो की, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, लोक प्रशासन शब्दबंध में लोक से क्या अभिप्राय लिया जाता है? लोक प्रशासन शब्दबंध में लोक ये जो शब्द है इसका क्या अभिप्राय लिया जाता है? राज्य, जनता, कार्यपालिका या सरकार? तो इसका अभिप्राय लिया जाता है सरकार से। डी ऑप्शन हमारा यहाँ करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रशासन का अर्थ उन सभी क्रियाओं से है जिनका संचालन एक निश्चित क्षेत्र में नीति अथवा नीतियों के क्रियान्वयन से होता है और इस प्रकार तकनीकी वर्ग, लिपिक वर्ग, प्रबंधक वर्ग तथा श्रमिक वर्ग के समस्त कार्यों को मिलाकर के प्रशासन की संज्ञा प्रदान की जा सकती है। इस विचारधारा को प्रशासन का कौन सा दृष्टिकोण कहते हैं? ये जो विचारधारा है ये है एकीकृत दृष्टिकोण। ऑप्शन नंबर बी एकीकृत दृष्टिकोण कहा जाता है, राइट आंसर। नेक्स्ट में देखिए, प्रशासन संबंधी प्रबंधात्मक दृष्टिकोण के अनुसार चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा सही होगा? तो प्रशासन संबंधी प्रबंधात्मक दृष्टिकोण के अनुसार केवल प्रबंध एवं देखभाल करने वाली क्रियाएं ही प्रशासन के क्षेत्र में आती हैं। ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर correct answer. Question number seventeen देखिए, यदि लोक प्रशासन के अंतर्गत सरकार के संपूर्ण कार्यों को सम्मिलित किया जाए तो यह लोक प्रशासन का कौन सा अर्थ है? संकुचित है, व्यापक है, प्रबंधात्मक है या इनमें से कोई भी नहीं? तो यह लोक प्रशासन का व्यापक अर्थ है, B option correct answer. Willoughby के अनुसार लोक प्रशासन उस कार्य का प्रतीक है जो कि सरकारी कार्यों के वास्तविक संपादन से संबद्ध होता है, चाहे वे सरकार की किसी शाखा से संबंधित क्यों न हो। विलोबी के इस मत द्वारा लोक प्रशासन के किस अर्थ का प्रतिपादन किया गया है? कौन से अर्थ का? तो इसमें व्यापक अर्थ का प्रतिपादन किया गया है, ए ऑप्शन व्यापक अर्थ करेक्ट आंसर। नेक्स्ट में देखिए, लोक प्रशासन में वे सभी कार्य आ जाते हैं जिनका उद्देश्य लोक नीति को पूरा करना अथवा क्रियान्वित करना होता है। लोक प्रशासन की यह परिभाषा किसने दी है? ये वाली डेफिनेशन दी है एल डी वाइट ने, option number B correct answer. Next में देखिए, लोक प्रशासन विधि अथवा कानून को विस्तृत एवं क्रमबद्ध रूप में कार्यान्वित करने का नाम है। कानून को कार्यान्वित करने की प्रत्येक क्रिया एक प्रशासकीय क्रिया है। लोक प्रशासन की यह परिभाषा किसने दी है? तो ये वाली परिभाषा दी है वुड्रो विल्सन ने, C option correct answer. Twenty one, लोक प्रशासन का अर्थ है सरकार का काम करना, फिर चाहे वह कार्य स्वस्थ प्रयोगशाला में एक्सरे मशीन को संचालित करने का हो अथवा एक टकसाल में सिक्के ढालने का। लोक प्रशासन की यह परिभाषा किसने दी है? ये वाली डेफिनेशन किसकी है? ये डेफिनेशन है पिफनर की, B option correct answer.
नेक्स्ट में देखिए, निम्नलिखित में से वह कौन सा विद्वान लेखक है जो लोक प्रशासन के कार्यकलापों के क्षेत्र को विधि के कार्यान्वयन के समान मानता है? कौन सा लेखक है वो? वो लेखक है Woodrow Wilson. Option number A हमारा राइट आंसर है, जो लोक प्रशासन के कार्यकलापों के क्षेत्र को विधि के कार्यान्वयन के समान मानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह कौन सा विद्वान लेखक है जो लोक प्रशासन के कार्यकलापों के क्षेत्र को लोक नीति के कार्यान्वयन तक सीमित मानता है? अब आया लोक नीति के कार्यान्वयन तक सीमित कौन मानता है? वो लेखक है L D White. Option number B यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। पिछले क्वेश्चन में देखिए, लोक प्रशासन कार्यकलापों के क्षेत्र को विधि के कार्यान्वयन था, वो थे वुड्रो विल्सन। और इसमें जो 23 वाले में जो पूछा गया है इसमें लोक नीति के कार्यान्वयन तक सीमित कौन मानता है? L D White. Option number यहाँ पर बी जो करेक्ट आंसर होगा 23 का। 24 में देखिए, निम्नलिखित में से वह कौन सा विद्वान लेखक है जो लोक प्रशासन की परिभाषा करते हुए उसकी समन्वयात्मक भूमि पर, भूमिका पर अधिक जोर देता है? कौन सा लेखक है वो? वो लेखक है Pfiffner. C option right answer. साधारण शब्दों में लोक प्रशासन का अर्थ है राष्ट्र, राज्य तथा स्थानीय शासन, शासनों की कार्यकारी शाखाओं के कार्यकलाप। यह परिभाषा किसकी है? तो ये वाली परिभाषा जो है हर्बर्ट साइमन की है। A option correct answer. आगे यहाँ पर वक्तव्य दिए गए हैं, तो यहाँ पर पूछा गया है लोक प्रशासन निजी प्रशासन से भिन्न है क्योंकि? लोक प्रशासन निजी प्रशासन से क्यों भिन्न है? यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, इसे सामाजिक रूप से अनिवार्य लोक सेवाएं उपलब्ध करानी होती हैं, इसे लोक हित का संरक्षण एवं संवर्धन करना होता है, या लोक जवाबदेही के अधीन है, या फिर यह अलग अलग व्यक्तियों के साथ अलग अलग तरीके से पेश आ सकता है। तो इसमें नीचे देखिए कूट दिए गए हैं, कौन सा सही होगा इसमें। 26 में यहाँ पर डी ऑप्शन 1, 2 और 3, केवल पहली स्टेटमेंट, दूसरी और तीसरी ये सही है, ये वाली गलत है लोक प्रशासन के संबंध में। लोक प्रशासन निजी प्रशासन से भिन्न है क्यों? तो तीनों ही पहली, दूसरी और तीसरी जो है सही स्टेटमेंट। 27 में लोक प्रशासन दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक का अर्थ क्या है इसमें? दो शब्दों से बनकर मिला है तो लोक का इसमें क्या अर्थ है? तो लोक का अर्थ है क्रियाशील सरकार। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए, प्रशासनिक संगठन में कर्मचारी चाहे कितने ही निम्न स्तर का क्यों ना हो, उसके कार्यों में प्रशासन या प्रबंध का किसी न किसी मात्रा में अवश्य ही समावेश होता है। यह विचार किसका है? ये वाला विचार है हेनरी फेयोल का। A option Henri Fayol. औद्योगिक पद सोपान में कर्मचारी का पद जितना ऊंचा हो, होता जाता है वह प्रशासकीय कार्यों में उतना ही अधिक समय लग, लगाता जाता है। यह विचार किसका है? ये वाली स्टेटमेंट किसकी है? ये है, ये भी हेनरी फेयोल की ही है। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए, प्रशासन का अर्थ कार्य करना नहीं बल्कि कार्य कराना है। यह वक्तव्य किसका है? किससे संबंधित है? सॉरी, ये वक्तव्य जो किससे संबंधित है, कौन से दृष्टिकोण से संबंधित है? ये प्रबंधकीय दृष्टिकोण से संबंधित है। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट में पूछा गया है प्रबंधक का कार्य नहीं है, इनमें से कौन सा प्रबंधक का काम नहीं है? तो काम करना जो है प्रबंधक का काम नहीं है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट में देखिए, an introduction to public administration ग्रंथ का रचयिता निम्न में से कौन है? An introduction to public administration ये किसका ग्रंथ है? ये ग्रंथ है ई एन ग्लैडन का। Option number C, E N Gladden. पिछले क्वेश्चन नंबर सेवन में हमने पढ़ा था कि introduction to study of public administration, ये ग्रंथ जो था introduction to study of public administration ये था एल डी वाइट का, और ये जो है an introduction to public administration ये जो है ई एन ग्लैडन का है। थर्टी थ्री में देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? चार यहाँ पर स्टेटमेंट दी गई है प्रशासन के संबंध में, तो कौन सा यहाँ पर सही है, सही वक्तव्य कौन सा है? तो प्रशासन प्रबंध की अपेक्षा अधिक व्यापक शब्द है। प्रशासन प्रबंध की अपेक्षा अधिक व्यापक शब्द है, ये वाला वक्तव्य जो है केवल यही सही है, बाकी ये तीनों जो हैं ये गलत हैं। नेक्स्ट में देखिए थर्टी फोर में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? अब यहाँ सही नहीं पूछा है, फिर प्रशासन के संबंध में कौन सा सही नहीं है? तो प्रशासन प्रबंध प्रशासन की अपेक्षा अधिक व्यापक शब्द है, ये वाला सही नहीं है, बाकी ये तीनों ही वक्तव्य जो हैं ये सही हैं। नेक्स्ट में देखिए, निम्नलिखित में से वह कौन सा लेखक है जो यह मानता है कि लोक प्रशासन की लोक नीति की रचना में प्रमुख भूमिका है और इस प्रकार यह राजनीतिक प्रक्रिया का अंग है? कौन सा लेखक ऐसा मानता है? तो यहाँ पर L D White right answer होगा, ये ऐसा मानते हैं, B option L D White. Thirty six में आजकल लोक प्रशासन का झुकाव निम्नलिखित में से किस ओर अधिक है? लोक प्रशासन का झुकाव आजकल किस ओर सबसे अधिक है? प्रबंध विज्ञान की ओर, C option correct answer thirty six का। थर्टी सेवन में आज लोक प्रशासन अपने सामाजिक विज्ञान विषय वाले स्वरूप से अलग होता जा रहा है क्योंकि, तो क्यों अलग होता जा रहा है? क्योंकि लोक प्रशासन का झुकाव प्रबंध की प्रकृति की ओर अत्यधिक है। बी ऑप्शन यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्टी एट में यहाँ भी वक्तव्य दिए गए हैं, पूछा गया है कि कौन सा सही नहीं है इनमें से। तो इनमें से आज का लोक प्रशासन राजनीति विज्ञान से अपने को अलग करने का प्रयास कर रहा है, ये वक्तव्य जो है ये सही नहीं है, ये ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा, बाकी ये तीनों ही सही हैं। थर्टी नाइन, वह कौन सा विद्वान विचारक है जिसके अनुसार लोक प्रशासन के बदलते हुए रूप को लोकस या फोकस द्वारा समझा जा सकता है? कौन सा विद्वान विचारक है जिसके अनुसार लोक प्रशासन के बदलते हुए रूप को लोकस या फोकस द्वारा समझा जा सकता है? वह विचारक जो है वह है गोलविंस्की, सी ऑप्शन गोलविंस्की यहाँ पर राइट आंसर होगा। लोक प्रशासन प्रबंध विज्ञान की ओर झुक गया क्योंकि, लोक प्रशासन प्रबंध विज्ञान की ओर झुक गया क्योंकि, क्यों झुक गया? क्योंकि यह प्रशासनिक संस्थाओं को व्यावसायिक और उत्पादक बनाना चाहता है। ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। 41 में देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विचारक लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में व्यापक दृष्टिकोण का समर्थक है? व्यापक दृष्टिकोण का समर्थक कौन सा विचारक है? वो है L D White, C option हमारा करेक्ट आंसर।
यहाँ पर मिलान वाला क्वेश्चन आया है, सूची वन को सूची टू से यहाँ पर मिलाना है। देखिए सूची वन में प्रबंधकी पसंद और संगठन और नवाचार, प्रबंध के लिए प्रतिरूप, अधिकारी तंत्री घटनाएं और उसके सामने विचारक दिए गए हैं, तो ये मिलान करना है हमने। तो इसका जो सही मिलान हो जाएगा वो होगा बी ऑप्शन। देखिए ए का मिलान होगा पहले से, प्रबंधकीय पसंद क्रिस ऑर्गिसिस, उसका संगठन और नवाचार ये होगा फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग से, और सी का जो है प्रबंध के नए प्रतिरूप, ये मिलान हो जाएगा रेंसिस लिंकर्ट से, और अधिकारी तंत्री घटना माइकल क्रोजियर यहाँ पे। इस प्रकार बी ऑप्शन जो हमारा करेक्ट आंसर होगा इसमें। नेक्स्ट में देखिए, लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के समर्थक कौन है? पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के समर्थक उर्विक उर्विक तथा हेनरी फ्योल, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। 44 में देखिए, लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण का समर्थक नहीं है। पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण का समर्थक इनमें से कौन सा नहीं है? हर्बर्ट साइमन, ये पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के समर्थक नहीं है। बाकी लूथर गुलिक, हेनरी फ्योल, उर्विक ये पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के समर्थक हैं। पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के प्रमुख आलोचक कौन है इनमें से? वो हैं Lewis Merriam, A option correct answer. कैंची के दो फलकों के समान लोक प्रशासन दो फलकों वाला औजार है, यह कथन किसका है? इंपॉर्टेंट देखिए, कैंची के दो फलकों के समान लोक प्रशासन दो फलकों वाला औजार है, ये स्टेटमेंट किसकी है, कथन किसका है? तो ये कथन है लेविस मेरियम का, डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा लेविस मेरियम। पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण, पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण किसका समर्थक है, किसके किस पर ज़्यादा बल देता है? तो पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण प्रशासन की तकनीकों एवं विधियों पर बल देता है, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा 47 का। आगे है पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के आलोचक कौन है? यहाँ पर कौन से कौन से दृष्टिकोण के समर्थक जो है पोस्ट कॉर्ब के आलोचक हैं 48 में? तो मानव संबंध दृष्टिकोण के समर्थक पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण के आलोचक हैं, ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। 49 लोक प्रशासन के क्षेत्र के संबंध में व्यापक दृष्टिकोण अपनाते हैं कौन? कौन व्यापक दृष्टिकोण अपनाते हैं लोक प्रशासन के क्षेत्र के संबंध में? एल डी वाइट एवं मार्स्टीन्स मार्क्स, सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर होगा। आगे पूछा गया है पोस्ट कॉर्ब शब्द अंग्रेजी के कितने शब्दों के प्रथम अक्षरों को मिलाकर बनाया गया है? पोस्ट कॉर्ब शब्द जो अंग्रेजी के कितने शब्दों के प्रथम अक्षरों को मिला के बनाया गया है? सात, ए ऑप्शन यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर होगा। आगे है फिफ्टी वन में देखिए पोस्ट कॉर्ब शब्द में को से तात्पर्य क्या है? सी ओ जो है को से, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, तो बताइए पोस्ट कॉर्ब शब्द में को से क्या तात्पर्य है?
तो इसका तात्पर्य जो है वो है कोऑर्डिनेशन, बी ऑप्शन यहाँ पर समन्वय हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजनीति प्रशासन द्वैत भाव का समर्थन करने वाला विद्वान कौन सा है? राजनीति प्रशासन द्वैत भाव का समर्थन करने वाला विद्वान वुड्रो विल्सन, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। 53 में देखिए, प्रशासन राजनीति के विषय क्षेत्र के बाहर है, प्रशासकीय समस्याएं राजनीतिक समस्याएं नहीं होती, यह विचार किसका है? तो ये विचार जो है वुड्रो विल्सन का है, C option correct answer. 54 में पूछा गया है, महान और व्यापक विषयों में राजनीति राजकाज का संचालन है, परंतु प्रशासन व्यक्तिगत और छोटे मालिकों में राजकाज का संचालन है। इस प्रकार राजनीति को राजनीतिज्ञों का तथा प्रशासन को प्राविधिक अधिकारियों का विशेष कार्य माना गया है। यह कथन किसका है? तो ये कथन है ब्लंटशली का, A option Bluntschli right answer होगा, ब्लंटशली। आगे है, राजनीति प्रशासन द्वैत भाव का समर्थन करने वाले विद्वान कौन से हैं? वो हैं गुडनाउ तथा Woodrow Wilson, C option correct answer. आगे पूछा गया है, राजनीति प्रशासन द्वैत भाव पर प्रहार करने वाला विद्वान कौन है? राजनीति प्रशासन द्वैत भाव पर प्रहार करने वाला विद्वान है Waldo, C option correct answer. Next में देखिए, the administrative state, the administrative state जो है ये ग्रंथ का रचयिता कौन सा है? कौन है इनमें से? द एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट किसका ग्रंथ है ये? ये है वाइट वाल्डो का, D option correct answer. Next question, राजनीति प्रशासन द्वैतभाव की परंपरागत विचारधारा पर प्रहार करने वाले विचारक कौन हैं? वो हैं वाल्डो तथा पॉल एपिलबी, ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर। 59 में नीति का निर्माण ही लोक प्रशासन है, यह विचार किसका है? नीति का निर्माण ही लोक प्रशासन है, यह विचार है पॉल एच एपिलवी का, B option Paul H Appleby. 60 में देखिए, प्रदत्त व्यवस्थापन की संपूर्ण धारणा ने किसका समर्थन किया? प्रदत्त व्यवस्थापन की संपूर्ण धारणा ने राजनीति प्रशासन के विभाजन को अर्थहीन सिद्ध कर दिया, बी ऑप्शन प्रदत्त व्यवस्थापन की संपूर्ण धारणा ने राजनीति प्रशासन के विभाजन को अर्थहीन सिद्ध कर दिया। आगे पूछा गया है, राजनीतिज्ञों और प्रशंसकों के बीच अंतर दर्शाने वाला कौन सा जोड़ा सही नहीं है? एक यहाँ पर पेयर दिए गए हैं राजनीतिज्ञों और प्रशंसकों के बीच में, यहाँ से एक जो है वो सही नहीं है, तो वो कौन सा है? देखिए ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो कौन सा इसमें से एक सही नहीं है? वो है स्थायी अस्थायी, बी ऑप्शन यहाँ पर ये जो है ये गलत है। नेक्स्ट में देखिए कूट वाला क्वेश्चन है, यहाँ पर बुक्स दी गई हैं और उनके लेखक दिए गए हैं, तो ये सही मिलान हमने करना है। आप देख सकते हैं, देखिए the administrative state, the golden book of administration, organisation and management और ब्यूरोक्रेसी, सामने उसके लेखक दिए गए हैं। तो इसमें से आ, कौन सा क्वेश्चन, कौन सा ऑप्शन जो है सही होगा 62 का? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा। इसमें देखिए ए का मिलान द एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं वाइट बाल्डो, थ्री के साथ मैच हो जाएगा। उसके बाद है बी हमारा the golden book of administration, इसके जो लेखक हैं वो हैं लिंडाल एफ उर्विक, पाँचवें वाले से मिलान होगा। उसका सी जो है ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट, इसके लेखक हैं सेलकर हडसन, फोर के साथ मिलान होगा। और ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी इसके जो लेखक हैं वो कौन है? ब्यूरोक्रेसी के लेखक हैं एल्वो मार्टिन, इसका मिलान हो जाएगा टू के साथ, एल्बो मार्टिन। इस प्रकार ए ऑप्शन हमारा सिक्सटी टू का करेक्ट होगा। सिक्सटी थ्री में देखिए, निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। यहाँ पर भी वक्तव्य दिए गए हैं चार लोग लोक प्रशासन के संबंध में है, तो कौन सा इसमें से सही है सिक्सटी थ्री में से? तो पहला और तीसरा वक्तव्य केवल सही है। लोक प्रशासन के अध्ययन शास्त्र के आविर्भाव में उन्नीस सौ तीस के दशक की सामाजिक मनोवैज्ञानिक अंतर्दृष्टि से तेजी मिली है। और तीसरा जो है ये व्यवहारवाद सामाजिक मनोवैज्ञानिक अन्वीक्षणों का स्वाभाविक परिणाम था। केवल यही दो वक्तव्य जो हैं ये सॉरी ये सही है, बाकी दूसरा और चौथा जो है ये गलत है। सिक्सटी फोर में यदि हमारी सभ्यता असफल होती है तो ऐसा मुख्यतया प्रशासन के पतन के कारण होगा, यह कथन किसका है? ये कथन है डोनहम का, सी ऑप्शन। आगे पूछा गया व्यापक संदर्भ में प्रशासन के ध्येय स्वयं राज्य के अंतिम उद्देश्य ही हैं, यह विचार किसका है? ये विचार है एल डी वाइट का, A option correct answer. Sixty six ये भी वक्तव्य वाला है। यहाँ पर पूछा है लोक प्रशासन के सिद्धांतकारों ने राजनीति शास्त्र की परिधि में रहने के उद्देश्य से प्रलोभन और दंड दोनों का ही प्रयोग किया और चार यहाँ पर वक्तव्य दिए गए हैं, तो क्या इसमें कौन कौन सा सही होगा? तो इसमें से केवल पहला और चौथा वक्तव्य जो है ये सही होगा। और लोक नीति निर्माण प्रक्रिया पर बल दिया और उसके बाद राजनीति शास्त्र और लोक प्रशासन दोनों के ज्ञान मीमांसी लाभ पर बल दिया, ये ये केवल पहला और चौथा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी सिक्स का। सिक्सटी सेवन है लोक प्रशासन का नीतिगत दृष्टिकोण लोक प्रशासन के कार्यक्षेत्र का संकीर्ण दृष्टिकोण है, विल्सन के द्विभाजन का अंत है, हेनरी फ्यूल का दृष्टिकोण है या फिर नवीन लोक प्रशासन का प्रारंभ है। तो लोक प्रशासन का नीति नीतिगत दृष्टिकोण जो है ये लोक प्रशासन के कार्यक्षेत्र का संकीर्ण दृष्टिकोण है, A option correct answer. Sixty eight लोक प्रशासन का अत्यधिक महत्व है क्योंकि क्योंकि इसमें सरकार के ढांचे और उसके कार्यों के बारे में एक सही, व्यवस्थित और वैज्ञानिक ज्ञान निर्मित करने की क्षमता होती है, क्योंकि इसके विशेषज्ञों का यह प्रयास रहा है कि ज्ञान का प्रयोग वास्तविक लोक समस्याओं को हल करने में किया जाए, क्योंकि इसके द्वारा नागरिकों में जागरूकता पैदा की जाती है। तो तीनों ही कारण सही है, तो डी ऑप्शन हमारा जो है ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, लोक प्रशासन के आदर्शक सरोकार पर अधिक बल दिया जाना चाहिए, यह दृष्टिकोण का प्रतिपादन किया है, किसने किया है इस दृष्टिकोण का प्रतिपादन? फ्रेड रिक्स ने, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। और अगला और लास्ट क्वेश्चन, विकासशील समाजों में लोक प्रशासन का मूलभूत दायित्व क्या है?
विकासशील समाजों में लोक प्रशासन का मूलभूत दायित्व है कानून और व्यवस्था को कायम करना, आर्थिक विकास एवं निर्धनता उन्मूलन और समाज कल्याण, तीनों ही हैं। तो डी ऑप्शन उपयुक्त तीनों ही हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो इसी के साथ फ्रेंड्स हमारी आज की वीडियो बस यहीं तक। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो में हमने देखी लोक प्रशासन PART 2 डिस्कस कर लिया। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.